इस वीडियो में हम kurti की stitching करेंगे और आपको बताएंगे कि आप बहुत अच्छी तरीके से, इजी तरीके से, अच्छी फिटिंग में कुर्ती किस तरीके से बना सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर गले को नाप लेना, गले की चौड़ाई हम यहाँ पर हमने रखी है जैसे कि साढ़े पाँच, बीच का कुटका लगाया और इस तरीके से कपड़े को सीधा रख लेना है। और साढ़े पाँच चौड़ाई है तो पौने तीन इंच का कुटका यहाँ पर लगा लेना है। और बीच की देखिए क्रीज इसमें कपड़े में बनी हुई है तो वो और जो है गले का बीच का जो कुटका लगा है वो तो एक में मिलनी चाहिए, मिला के आपको सिलाई लगाना है। इससे क्या होगा, गला बिल्कुल आपका सीधा बैठेगा। तो ये मिला दी। अब उसके बाद हम इसको रोकने के लिए एक सिलाई लगाते हैं। ये सिलाई लग गई। अब उसके बाद हम इसको फोल्ड कर देंगे और इसी के ऊपर एक और सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई लग गई। अब हमको फालतू का कपड़ा है वो उसको छांट देना है। तो ये हमारा सामने का गला जो है गोल वो कंप्लीट हो गया। अब हम इसको जड़ देते हैं। तो सामना ही आपको उठाना है और इसमें भी बीच सेंटर का क्रीज बनाने के बाद पौने तीन इंच का निशान लगा लेंगे, जो कि साढ़े पाँच गले की चौड़ाई आ जाएगी। तो चाहे तो आप नाखून भी लगा सकते हैं इस तरीके से। और उसके बाद जो है अब हम इसको बनाते हैं। तो देखिए इसका बीच सेंटर और गले का जो बीच सेंटर है उसको आपको मिला देना है। मिलाने के बाद सिलाई लगा देना है सीधी, जिससे क्या है गला बीचों बीच सेंटर में और सीधा बैठेगा। अब क्या है हमारा बीच का गला बिल्कुल ही रुक गया है, ना इधर होगा ना उधर होगा। अब आपको सिलाई लगा देना इसके किनारे पे और गोल लगाते हुए चले जाना है। बिल्कुल ही गोल लगना चाहिए। जितनी गोल आपकी सिलाई लगेगी उतनी ही उतना ही गोल दिखने में गला आपका बैठेगा।
अब आपको क्या करना है, नम वगैरह नहीं आना चाहिए नीचे में, ध्यान रखना। उसके बाद आपको काट देना है। काटने के बाद इसके कुटके लगा लेना है पूरे गले में, क्योंकि बिना कुटके के गला गोल नहीं बैठता है। तो सिलाई की जड़ तक लगाना है, सिलाई ना कटे, और पूरे गले में आपको कुटके लगा लेना है। अब आपको तुरपाई के लिए कच्चा डाल देना है, सिलाई बड़ी करके मशीन की, और इसको फोल्ड करना है। ध्यान रहे लब नहीं हमारी बाहर चमकनी चाहिए, और जो है कच्चा डाल देना है। और बाद में जब तुरपाई करें उसके बाद इसको खोल देना है कच्ची सिलाई को। ये काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमको क्या करना है, अब हमको बैक का गला बनाना है। तो ये इस तरीके से आया, देखिए यहाँ पर तुरपाई होगी और उसके बाद इसको खोल देना है। अब हम बनाते हैं अपना बैक का गला। तो बैक के गले के लिए हम इसमें कुछ डालेंगे नहीं, गोल गला बैक का भी है। तो यहाँ पर और ये पट्टी आपको काट लेनी है डेढ़ इंच की। और पट्टी से क्या होता है, गला हमारा अच्छा बैठता है एकदम। प्रेस लगने के बाद बिल्कुल चपक के एकदम गोल आएगा। तो दो पट्टियों में हमारा बैक का गला हो जाएगा। तो सबसे पहले इसको जोड़ लगा लेते हैं। तिरछे में आपको जोड़ लगाना है। तिरछे में जोड़ लगाने से क्या होता है कि हमारे मोटापन नहीं होता है एक ही जगह पे, तो इसलिए तिरछा लगाया जाता है और जोड़ भी नहीं टूटता है। उसके बाद इस जोड़ को आपको चिरमा कर लेना है सिंपल सा। अब हम बैक का गला काटते हैं। तो बैक के गले की जो लंबाई है वो सात इंच हम रखेंगे। आप अपने हिसाब से जितना आप रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं, और पौने तीन इंच जैसे कि चौड़ाई। उसके बाद हम इसको गोल कर देते हैं इस तरीके से। चाहे तो आपने जो सामने का गला काटा हो उसका पैटर्न रख के आप गोल सिलाई लगा सकते हैं पेन से। उसके बाद जो है आप गला काट दें तो उससे ज़्यादा अच्छा आप कटिंग कटिंग होगा अगर आप नए हैं तो। तो ये जैसे कि कटिंग कर दी हमने। अब यहाँ पर हम लगाते हैं अपनी पट्टी। पट्टी लगाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है, ब्लाउज की जैसे पैपिन खींचती है ना, वैसे आपको इस कुर्ती की पैपिन पीछे जब लगाएं पट्टी तो खींचना नहीं है, इसको ऐसे ही रख देना है। और गुलाई के पास आएँ तो ज़्यादातर कोशिश करें इसको नम करने की पट्टी को, इसका ध्यान रखना है। पट्टी को बिल्कुल भी नहीं खींचना है और सिलाई लगाते हुए चले जाना है, जितनी चौड़ी पट्टी आपको रखना हो। तो ये आधा इंच की पट्टी कंप्लीट हमारी आएगी बनने के बाद।
ये हमारी बैक गले में पट्टी लग गई। अब आपको जो इसका मार्जिन है उसको छांट देना है। मार्जिन ज़्यादा होता है तो गला हमारा ठीक से पीछे का नहीं बैठता है पट्टी, तो इसलिए हमको मार्जिन कम रखना होता है और एक बराबर रखें। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस पर लपकी एक सिलाई लगाएंगे गले की पट्टी के ऊपर। अब हमको इसको नीचे ही ऐसे ही रख देना है। इसके ऊपर अब हम रखेंगे जो मेन गला है हमारा सामने का, उसको रखेंगे बुकरम वाले गले को। इस तरीके से रखना है, देखिए, और पक्की कंधी हमारी जुड़ जाएगी। ये देखिए, इसको पलट देना है, बैक गले को इस पर चढ़ा के इस तरीके से रख के टाँकी लगा देना है। तो ये सिलाई लग गई। चाहे तो आप ओवरलॉक कर सकते हैं, अगर ओवरलॉक हो तो कंधी में, और ना हो तो ऐसे ही छोड़ दें, कोई दिक्कत नहीं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें अब कच्चा डालते हैं, जैसे कि सामने में डाला तुरपाई के लिए। ये देखिए एकदम पक्की आई है, तो अच्छे से आपको डाल लेना है कच्चा, लब वगैरह ना चमके हमारी बाहर। तो ये हमारे सामने के और बैक के गले कंप्लीट हो गए। अब इनमें तुरपाई हो जाएगी और उसके बाद प्रेस लग जाएगी। अब बनाते हैं अपनी आस्तीन। तो आस्तीन में लगाएंगे अलग से पट्टी जो सलवार की होती है। तो ये कुटका लगा है, इतना ही है हमारा इसकी नाप। तो बाकी का हमने मार्जिन छांट दिया और पैर भर लिया है, मात्र दबाव लेना है।
उसके बाद नाखून लगा लेना है। इससे क्या होगा, हमारे पट्टी जो है अच्छे से बैठ जाती है। लब की सिलाई लगाते समय लब वगैरह नहीं चमकती है। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे। आप पौन इंच इसको या फिर एक इंच फोल्ड कर सकते हैं। मतलब इतनी फोल्ड करना है जो देखने में अच्छी लगे, ना ज़्यादा चौड़ी लगे ना ज़्यादा पतली लगे। तो ये हमारी बाजू में पट्टी वगैरह लग गई। अब हम इनको चढ़ा लेते हैं। चढ़ाते कैसे हैं वो मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। जैसे कि ये बाजू रखी है और ये है इस देखिए सामना, सामने में ज़्यादा गहराई होती है आर्मोर में। और इसमें देखिए कौन सा सामना होता है, जिधर ताल कटा होता है गहराई में, और ये होती है बैक। तो ये होता है सामना। अगर हम इसको उल्टा लगा देते हैं, जैसे कि ये जो है ये ताल वाला हिस्सा इधर कर देते हैं और गुलाई वाला हिस्सा इधर, और ऐसे लगाते हैं तो हमारी उल्टी हो जाएगी बाजू, और वो जो है वो घूम जाएगी। तो उसको नहीं चढ़ाना है, वही चढ़ाना है जो इसमें लगने को हो। ये वाली लगेगी इसमें, तो यही चढ़ाना है। और चढ़ाना कैसे, ऐसे ही खींच के नहीं चढ़ाना है, बीच सेंटर का ध्यान रखना है। इसका कंधी का सेंटर और इसके आस्तीन का जो सेंटर है बीच का, वो मिलना चाहिए। देखिए बीच का कुटका लगा लेना है और ये बन गया बीच सेंटर, है ना। अब ये बीच सेंटर कंधी पे आपको रख देना है और उसके बाद आपको इसको बाजू को चढ़ाना है। ये देखिए कुटका यहाँ पर ही आ रहा है और इसको चढ़ा देना है और उसके बाद जो है ओवरलॉक कर लेना है।
तो ये हमारी बाजू चढ़ गई। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए बिल्कुल एकदम बेहतरीन आई, कहीं पर नम वगैरह झोल झाल बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे ही आपको दूसरी भी चढ़ा लेना है। अब दूसरी में कुछ देखना नहीं है, बस ऐसे ही रख के और चढ़ा देना, मतलब इसमें जवाबी वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं है। एक सही होगी तो दूसरी भी आपकी सही होएगी। दोनों बाजू हमारी चढ़ गई। अब हमको सीना इसका निशान लगा लेना है, कमर का, सीने का, हिप का, जितना भी चेस्ट हो उस उतना लगाना। जैसे कि अगर 20 सीना है तो 10-20 सेंटर पे रखना है। देखिए 20 सेंटर की लाइन जो गई है इसके 10-20 सेंटर में रखना है और बाकी 10 इधर रखना है, 10 उधर, 20 इस तरीके से सेंटर से लगाना है निशान। सेंटर से लगाने से क्या होता है, एक तरफ आपका भागेगा नहीं सूट और पहनने पे भी सेंटर में आएगा। एक बराबर आपको रखना है, गले के हिसाब से 20 सेंटर में बिल्कुल बराबर, जितना भी हो आपको उतना अपना चेस्ट और कमर और हिप वगैरह जिसकी भी हो उतनी ही रख देनी है। ओके, उसके बाद आपको चेस्ट और हिप से इस तरीके से फंटी लगा के और इसको गुलाई दे देना है और ऐसे ही आपकी सिलाइयाँ लग जाएंगी दोनों तरफ। ये होती है जुड़ाई, जिस तरीके से करी जाती है। अब हम बाजू की भी आपको बता देते हैं। तो बाजू की देखिए यहाँ से जितनी भी बाजू हो, जैसे कि इसकी बाजू है साढ़े नौ, तो पौने पाँच यहाँ पर रख देना है। अब यहाँ से फंटी लगा लेंगे। अब आपको थोड़ा सा शेप चाहिए अगर तो आप राउंड वाली फंटी लगा सकते हैं या फिर आप ऐसे ही आप मशीन को हल्का सा शेप में दे सकते हैं। ओके, तो ये हमारे निशान लग गए। अब हम इनको लगा लेते हैं। यहाँ पर आके टाँकी ज़रूर लगाना है ताकि हमारे खुले नहीं यहाँ पर चाक वगैरह। और उसके बाद जो निशान लगे हैं उसी के ऊपर आपको अच्छे से लगाते हुए सिलाई चले जाना है। यहाँ पर का जो जोड़ है वो आपको अच्छे से मिला लेना है। और सिलाई जो है वो डबल कर लेना है।
उसके बाद अगर आपको ज़्यादा मार्जिन लगे तो आप यहाँ पर इसको थोड़ा सा कम कर सकते हैं और नहीं तो ऐसे ही छोड़ सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ओवरलॉक तो होती नहीं है, चाहे तो आप कर सकते हैं लेकिन ओवरलॉक नहीं होती। तो यहाँ पर आपको क्या करना, कुटके लगा देने जिससे धागे वगैरह बिल्कुल नहीं निकलेंगे। तो इस तरीके से जैसे हम लगा रहे हैं ऐसे कुटके लगा के देंगे तो बिल्कुल भी धा, धागे वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे, कभी नहीं निकलेंगे। तो सूट में ये कुटके ज़्यादातर लगाए जाते हैं, तो यही आपको लगाना है। इससे क्या है, ओवरलॉक से आपका अंदर की जो साइड है वो खिंचती रहती है, इससे जो है खिंचेगी बिल्कुल नहीं और फिटिंग एकदम अच्छी आएगी पहनने पे। अंदर से कपड़ा जो मतलब जो है किनारी वो खिंचाव नहीं मान मारेगी, समझ गए ना। तो इस तरीके से, तो ऐसे ही अब हम दूसरा वाला भी यहाँ पर निशान लगा के और साइड जोड़ लेते हैं। इसमें भी कुटके लगा लेना है। अब हम अपना बॉटम फोल्ड कर लेंगे। अगर आपका सिलाई वाला बॉटम है तो आपको मार्जिन इसका कम रखना होता है कटिंग में, और ये है तिरपाई वाला तो इसमें हम तिरपाई करेंगे। तो एक इंच या पौन इंच आप साइड इसकी मोड़ सकते हैं। तिरपाई के लिए चाक जो होते हैं उनको सबसे पहले आपको चाक ही फोल्ड करना है। तो ये हमारे चाक फोल्ड होगा, दूसरी साइड भी हमको फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, और ये जो सिलाई लग रही है कच्चा, ये तुरपाई के बाद हम इसको खोल देना।
अब हम नीचे का बॉटम फोल्ड कर लेंगे। तो जितना आपने नीचे मार्जिन छोड़ा हो उतना ही निशान लगाया हो उतना ही अंदर फोल्ड करके और यहाँ पर पौने दो इंच का यहाँ पर फोल्ड कर लेते हैं नीचे का हिस्सा जो होता है बॉटम। अब देखिए दोनों चाक हमको बराबर रखना है तो दोनों चाक एक नाप लेना है। इससे क्या होगा, दोनों साइड के चाक जो हैं वो एक बराबर रहेंगे, तो ऐसा नहीं लगेगा जैसे एक तरफ कोना जो है वो भाग रहा हो, क्योंकि कम ज़्यादा हो जाएगा तो उसमें महसूस होता है, पता चलता रहता है। तो इसमें ये चीज़ नहीं होगी। अभी एक साइड का हमारा फोल्ड हो गया, दूसरी साइड भी हमको नाप के इसको फोल्ड कर लेना है। ये हमारा फोल्ड हो गया। अब हम इसमें लगा देते हैं अपनी डोरी। इस तरीके से हमने कुछ रखा है कंट्रास्ट में डोरी का लटकन यहाँ पर हम लगाएंगे फुचरे। तो डोरी आपको बना लेना है। यहाँ पर जोड़ लगाया अलग-अलग और यहाँ पर हम रखेंगे डोरी। ओके, ये कंप्लीट हो गया। अब हमको क्या करना है, इसको पलट लेना है। तो ये जो है ये हमारी यहाँ से देखिए अठारह इंच आ रही है, सही है बिल्कुल, इतनी ही आपको रख लेना है। अब बैक साइड में हम लगाएंगे तो यहाँ पर जो है बैक साइड में हम लगभग यहाँ पर ये हमने निशान लगाया और जो है लगभग हम ढाई इंच यहाँ पर नीचे लगाएंगे। आप चाहें तो इसको तीन इंच भी लगा सकते हैं। अब देखिए हम इसको मशीन से टाँकेंगे नहीं, बस एक कच्चा कच्चा मतलब इसको रोकने के लिए बस हम यहाँ पर टाँकी लगा रहे हैं, बस एक सिलाई लगा रहे हैं कच्ची। इससे क्या होगा कि कोई भी तुरपाई करेगा तो वो टाँक लेगा और कच्ची सिलाई खोल देगा।
तो यहाँ पर तुरपाई आपको कर लेना है सिंपल सा, और उसके बाद कच्चा खोल देना है, प्रेस लगा देना है। देखिए इस तरीके से ये आया है, बिल्कुल सीधा एकदम बहुत बढ़िया एकदम परफेक्ट फिटिंग आएगी। और यहाँ पर जो है इस तरीके से देखिए तुरपाई करके यहाँ पर खोल देना है और डोरी वगैरह आपको टाँक देना है अच्छे से। तो इस तरीके से आप बनाएंगे बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगा। और दोस्तों इसका कटिंग का वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।